हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। तो गाइस मैंने मार्केट के ओपन होते ही निफ्टी में एक पोजीशन बनाई थी जिसमें मेरा लॉस हो गया सात सौ रुपये का। तो अभी देखते हैं नेक्स्ट अपॉर्चुनिटी का वेट करते हैं। तो भाई लोगों यहाँ पे मैं दिन की सेकंड एंट्री भी बना चुका हूँ। मैंने यहाँ पे अभी तो एक लोट को शॉर्ट किया, लेकिन दोस्तों मैं इसमें एवरेज अप भी करूँगा, ठीक है। जैसे जैसे मेरा प्रॉफिट बढ़ेगा तो मैं इसमें एवरेज अप भी करूँगा, ठीक है। तो अभी देखते हैं इस ट्रेड में क्या होता है। तो भाई लोग यहाँ पे मैं एवरेज अप कर चुका हूँ, मेरा एवरेज बन चुका है दो सौ चौंतीस के भाव का, ठीक है। तो चलिए देखते हैं ट्रेड में क्या होता है। तो भाई लोग यहाँ पे मैं दिन की थर्ड ट्रेड ले चुका हूँ। दोस्तों जो मेरी लास्ट प्रीवियस ट्रेड थी उसमें मेरा एसएल कट गया था, ठीक है। अब मैंने यहाँ पे नेक्स्ट एंट्री ली है। यहाँ पे मैंने दो लोट के साथ बाइंग की थी दो सौ सतासी के भाव पे। एक लोट मेरा यहाँ पे एग्जिट हो चुका है और रिमेनिंग क्वांटिटी में होल्ड करके चलूँगा। तो भाई लोगों जो हमारा ये ट्रेड है वो सक्सेसफुल होता नज़र आ रहा है, क्योंकि दोस्तों जो मेरा यहाँ पे लगभग बारह तेरह सौ का लॉस था वो रिकवर हो चुका है, ठीक है। लेकिन दोस्तों ये ट्रेड लॉस रिकवरी के लिए बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। और वैसे भी आज मैं बाइंग करके चल रहा हूँ, एक लोट मेरा एग्जिट हो चुका है और इस लोट को मैं होल्ड करके चलूँगा, ठीक है। जहाँ तक मार्केट जाएगी वहाँ तक मैं इसको लेके जाने वाला हूँ, ठीक है। तो दोस्तों देखो, आप बाइंग करो चाहे सेलिंग करो, आपको जो आपका प्रॉफिट वाला ट्रेड है आपको उसको तो होल्ड करना पड़ेगा ही। बस ये है कि दोस्तों मैं यहाँ पे बाइंग साइड पे बैठा हूँ तो दोस्तों यहाँ पे मूवमेंट ना बहुत ही फास्ट आती है, ठीक है। और यहाँ पे जो सेलिंग से अगर कंपेयर करा जाए पे यहाँ पे प्रॉफिट बड़ा निकल सकता है, ठीक है। तो अभी देखते ही देखते दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे तीन सौ पचहत्तर का भाव आ चुका है, ठीक है। और तीन सौ सत्ताईस के भाव पे मैंने एक लोट एग्जिट किया है, दो सौ सतासी पे मेरी यहाँ पे एंट्री है, ठीक है। तो चलिए वेट करते हैं दोस्तों। अभी तो हमें यहाँ पे पाँच सौ छः सौ रुपये का प्रॉफिट नज़र आ रहा है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे प्रॉफिट और बढ़ भी सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे भाव इसने जो अभी हाई लगाया तीन सौ चौरासी का, ठीक है, लगभग सौ पॉइंट यहाँ पे हमें मिल चुके हैं। देखिए दोस्तों आप Options Buying की पावर देखिए, यहाँ पे कितना भाव बढ़ चुका है, ठीक है। चलिए वेट करते हैं। तो भाई लोगों भाव आ चुका है 400 प्लस का, ठीक है, 407 का भाव आ चुका है। आप देख सकते हैं दो सौ सतासी से भाव आ चुका है 400 पे और 1000 प्लस का यहाँ पे हमारा प्रॉफिट बन चुका है। तो वेट करेंगे, अगर ट्रेड पलटता है तो एग्जिट। तो भाई लोगों जस्ट अभी यहाँ पे मैं ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ एग्जिट कर चुका हूँ 378 के भाव पे, ठीक है। आपने देखा होगा यहाँ पे इसने लगभग 415 तक का हाई लगा दिया था, ठीक है। तो ओवरऑल यहाँ पे हम प्रॉफिट में ही है, लगभग मेरा जो लॉस था चौदह लगभग बारह तेरह सौ का वो भी रिकवर हो गया और हम यहाँ पे प्रॉफिट में भी आ गए, ठीक है। आगे दोस्तों मैं अब कोई फर्दर ट्रेड नहीं करने वाला, बाकी मार्केट बंद होने के बाद आपको अपडेट करता हूँ।
तो भाई लोगों मार्केट बंद हो चुकी है और दोस्तों समय भी आठ बजे के आसपास हो रहा है। दोस्तों आज मैं थोड़ा सा बिज़ी हूँ, इसलिए दोस्तों मेरी वीडियो भी नहीं आ पाई, ठीक है। और दोस्तों उसके बाद मैंने कोई भी ट्रेड नहीं लिया। आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा वही ट्रेड है जो कि मैंने आपके साथ डिस्कस किया था, ठीक है, दोपहर में, ठीक है। उसके बाद मैंने फर्दर ट्रेड नहीं ली, ठीक है। देखो दोस्तों आ, ऐसा नहीं है कि आप सेलिंग सेलिंग करके चलोगे तो आपका जब भी पैसा बनेगा, ठीक है। अगर दोस्तों आपको बड़ा पैसा बनाना है, बिग पॉइंट से लेने हैं, तो आपको बाइंग भी करके चलनी पड़ेगी, ठीक है। मैं मॉर्निंग में सेलिंग करके चलता हूँ क्योंकि दोस्तों वहाँ पे मुझे टाइम टीके का एडवांटेज मिल जाता है, ठीक है। लेकिन दोस्तों दिन के बीच में जो बड़े पॉइंट्स आते हैं, बड़े मूव्स आते हैं, वो दोस्तों बाइंग साइड में ही आते हैं, ठीक है। दोनों को अपने फ़ायदे और नुकसान है, मैंने आपको बताया हुआ है, ठीक है। टाइम डीके का एडवांटेज मिलता है आपको सेलिंग में और थोड़ा सा डिसएडवांटेज बाइंग में यही रहता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे टारगेट भी बहुत जल्दी अचीव हो जाते हैं, ठीक है। चलिए मैं आपको ये लॉजिक बताता हूँ कि ये ट्रेड मैंने क्यों लिया था। तो भाई लोग हम आ चुके हैं यहाँ पे बैंक निफ्टी के चार्ट पे और दोस्तों जो मेरी एंट्री थी वो मेरी एंट्री थी लगभग यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों मेरी एंट्री थी। उसके बाद दोस्तों जो मार्केट ने मूव दिया और जो दोस्तों मैंने टारगेट अचीव किया, इतना किया, ठीक है। यहाँ तक मैंने टारगेट को अचीव किया और दोस्तों जो मेरा एसएल था वो बिल्कुल ही छोटा सा था, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा स्टॉप लॉस कितना सा था और यहाँ पे मेरा टारगेट कितना बड़ा है, ठीक है। मैंने बिल्कुल इसको यहाँ पे सपोर्ट पे पकड़ा था, ठीक है। वो कैसे पता लगा दोस्तों? देखो दोस्तों अगर आप चार्ट को रीड करोगे, चार्ट पे एनालिसिस करोगे तो तभी आपको ये सब चीज़ें पता लगेगी, ठीक है। अदरवाइज़ आपको कुछ नहीं पता लगने वाला, ठीक है। तो आज की मार्केट बहुत ही अच्छी थी, ठीक है। कल की भी अच्छी थी, लेकिन दोस्तों कल हमने लॉस लिया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, लेकिन आज हमने यहाँ पे जो हमारा लॉस था वो भी रिकवर कर लिया, ठीक है। और दोस्तों आप यहाँ पे देखो इसने फिर से दोस्तों यहीं पे सपोर्ट ली सेम, ठीक है, जहाँ से मैंने एंट्री ली थी लगभग दोपहर में, तो उसने वहीं से दोबारा सपोर्ट ली और फिर से बैंक निफ्टी ऊपर ही गया, ठीक है। यहाँ पे भी ठीक ठाक पॉइंट्स मिल गए, ठीक है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे इस टाइम पे मार्केट बंद होने का समय हो गया था, तो यहाँ पे ट्रेडिंग लेने का कोई मतलब नहीं बनता, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अब आज की वीडियो में इतना ही एंड अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। एंड अगर दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए बाय बाय।